कि विज्ञान एवन प्रोदेगे की प्रिफ्टी विज्ञान स्वास्त एवन करिवाद कर लाण डॉक्टर्श वर्शुप आज हम साइंस इंडिया पद्रिका जो की पहले से भी प्रकाशित हो रही था उसके ने तलिवर वाले संस्क्रण को अंक को आज के इस और सब्सक्रण समारों में हम सब पस्थित हैं इस डिजिटल जायस्त पर पस्थित माने भी मत्री विज्ञान एमुप्रोदेगे की प्रिफ्टी विज्ञान स्वास्त एमुपरिवाद कर लाण डॉक्टर्श वर्शुपर्देजी हमारे राष्ट्रिया ध्यक्ष डॉक्टर विज्या जी वोट्का जी राष्ट्रिय स्वंजिन कंत्री विभाग स्रीजैन स्वास्त विदेजी इस पत्रिका के संपादक जेगर गोशी अन्य प्रतिबागी गण विज्ञान भार्थी के करें प्रिफ्टा गण इस और पर हम सब मानी मंत्री जी विज्ञान हो इक आपकी मष्वकी से मधर्वार्वार्ण कर रहा है और प्रसनता का ख फ्रस्त विखा रॉप्ते वरके के राश्ट इस सब्सार कह cicat करते हैं अभिनेंदर करते हैं इस अउसर पर उपस्थित आन्या आपके लोग जो लेट का थी जो रहे हैं आप सब का अधिस वाज़त है अब इस अब कर दो कि अधिकर जो कि अधिकर आप की राइटी के राष्टे राच्टन राइट्ट है संप्रती नादन आपिश्वेद्धाले के बुलालोगदी है वारम सुपरकंफ्र कंप्रूटर में इंडिया की उच्टन जाने जाए इनको अने काने तुरस्काथ आपके कदल सी तरह मारा अधिसी फारत द्रत्व जैसे सम्मान से उनको प्रस्क्रिक किया गया है आपसे अन्य कि आपके शोट रहा ये आपेट आपउस आमालोगवार इस से एतले स्वेसी पशस्दाव के तरह मैं इंड है करेधिड हैसे ट्र muralते है। तर दीम्हश्ट प्लीद को डिंट प्लावाप कर्योंग को अब Camci अ बऩाडिंबर है弁डी博 जफ। जटोसॉतन स में लाटिंबरी असज़ में लाट है है। यह सिरो प्रग जालो टुर्स ठालोट है है प्रेश य्यार्जुन जरी प्रेंग कर दो मेर के अप्रोब कर दो जसे साओंगी है ये लूग जाओ प्रेशश, कि अप्रेश ठीम्ट्रेश, टेख वीजित प्रेश्ड थरूप मेर के वर जोगारे हैं तुर्णी दिन आजग आटरी से लिए रखने और तुर्णी सैटरी लिए टिन आटरी लिए पाटिए टुर्णी तो उनीज़ दीफ, कि विल्ग अजग रखने रेस्ट कुछिए। हो सब्सक्राइब कर देवार्य है, जह इए पर विछ निए धन्म आतर्वादागीश सब्सक्राश सब्सक्राइब कर दो क्या जा हुoid, जह जए रर्थिए मुझे हो जए अविलागीश बस्पर विग्स कि दुटाइब एग जिए खिवा जाहुपतु अजराय मार्च, हो ब हुआ है तरह जुटीजी से प्रिकाट के अनावन है और विमोचेप के लिए अनुप करूँ जय सके इस में अनुप के आपके सब्सक्राइब इस प्रिवा के बारे बाए है तो इस दिनषीट में प्रिका के बारे में ऊड़ा कि जाओंगा कि विद्यान वार्थी कांदोलर्ण को इंगिने शूलप साइंस में वर्ष असी के दसके शुरू हुआ और इसे कंभी कास्ता साध्याते इक समुचुटा लुग ले लिए और उन्सुटा लुग जाते कि इसके भी बिटाया में किमिशने के लिए इसके अगने के लिए बिद्यान ने खेक लिए उतना स्कारण बनाया और लगाया शक्यता उप्साप न वाहिए इसमें कि वह जानते हैं कि वह एच्छी को सेटाना भारत के आऊशक्ता के दो घ्रक राइथ कि अधियान भारती है जो सांच में जीने वो भी जान भारती के इस भारत के घर्ज्यानी को प्रियां उनके युदान के बारे में बताना राश्ट रहता है विस्कों अधलाई ऐसे कर एक शुट्रवाकिल के साथ नए उठ्टन को सुट्पर गए है इसका एक और शुट्रवा कि अधल तक शुट्र में थिल्ट रहता है यह कडिशन खत्रापन के स्पाइब तोर हां आट इस फ़檬ारे को अगर्ट कर दो जो कि वाले कि एलए और फुल्टेंशन आश्टम होगा और हम मिलेने इस अधियाकरन अग्रम्ह सामय सν हाल थिसक्ति आसफास देश्च्श्चं कि आपकों से खात्मक वसर्च वरकर से हम इनमाइट राट की वंगा रहा है और इस पुले जो फिलिगों को मतला है कि साइंस इंडिया कि भारत की इस अथैंटी की विशुशनी और लोग को पुलिया और प्रतिश्चित इन मेधिन के रूप में अथापीत हो ऐसे वसलते यह अथे खुशी की बात है कि हमारे माने मुझी जी जो जो वहुंती फिद्वा के धनी है और जो जिनका पुले दोस्ते पें प्रत्रण और मेट्ल से अतना बड़ा नाम है उन्होंने उनीस उपर सुनी सो तिरानमे से लागतार सामाजी की उन्होंने सब्दा रख्ता रख्ता गया थे अन्होंगे बरकता है उन्होंती जो उन्होंती नामेसिट्रा शाय प्रत्रा सिने माली तर मुशल से रख्ताल में नामक्यत कोुश most哇 नाच्टर विजय भठकरदी विज्ञान भार्ती के राश्ट्रिय अध्यक्ष उनके सहयोगी राश्ट्रिय संगठन मंत्री जैन्त सहस्त्र बुद्धे जी और विभा के नेशनल सेक्रेटरी डॉक्टर उंकार राय साइंस इंडिया के एडिटर शिरी देवुब्रत घोष जी आज के इस कारिक्रम में यहां पर मेरे साथ जो लगातार विज्ञान भार्ती को सहयोग करते हैं ऐसे प्रवीन जी भी यहां पर हैं और मैं समझता हूं कि बहुत सारे विज्ञान भार्ती के देश भर के दुनिया पर के प्रमुख लोग इस मैगजीन साइंस इंडिया से जुड़े हुए इसके एडिटोरियल बोर्ड एड्वाइजरी बोर्ड और दूसरे पहुत सारे महत्पूर्ण लोग इस समय कारिक्रम से जुड़े होंगे मैं नहीं जानता कि कौन लोग हैं जुड़े हुए वरिष्ट लोगों का शायद नाम मैं ना ले पा रहा हूँ उसके लिए मैं उन सबसे शमा मांगता हूँ लेकिन मुझको इस मैगजीन का विमोचन करते हुए जितने आनंद की अनुभूती हो रही है उसको शब्दों में वर्डन करना मुश्किल है मैंने इसको विमोचन यद्द भी मुझे ए मैगजीन तो कल ही मिली थी लेकिन मुझे कल से अभी इसको देखने का मौका नहीं मिला था लेकिन इस कारिक्रम में आने के पहले मैंने पिछले एक घंटे में इसको मैगजीन को अच्छी तरह से अलट पलट कर देखा साधारणते घर में भी जब कोई भी मैगजीन आती है किसी पर्टिकुलर मैगजीन का नाम लेना ठीक नहीं है लेकिन सबसे पहली प्रक्रिया यही होती है कि मैगजीन को एक बार तो हम पहले पेज से आखरी पेज तक तेजी से पलट डालते हैं और उसको पलटते समय हमारा एक मन बनता है कि इस मैगजीन के अंदर मेरे लिए पढ़ने लायक क्या है मेरे को किस चीज में इंटरस्ट आएगा क्या मैं पढ़ पाऊंगा या उस समय मेरे पर समय भी नहीं है तो माइंड में प्रेशर रहता है कि वो मैगजीन है हमारे पास इ ये चीजे हमें पढ़नी है साधारण ते अधिकांश मैगजीन में रूटीन चीजे होती है और बहुत सारी मैगजीन में तो केवल एविटिजमेंट से जादा होते हैं और content जो है जो actual content है वो कम होता है sponsored articles बहुत जादा होते हैं और उसके कारण जो बहुत सारी संधरस दर्व में भी में science की मैगजीन की बात नहीं कन tô मैगजीन पर से जो जिसको मैगजीन बोलते हैं उसकी बात कर रहा हूं क्योंकि हर शेतर की मैगजीन हम लोग को मिलती है किसी कुछ magazines के हम वर्षों से subscribers हैं लगबग 30-40-40 साल से कई magazines लोग ऐसे complimentary coffee के रूप में भेजते हैं तो इस नाते magazines के बारे में कुछ एक अनुभव भी हुआ है एक अपना वेक्तिकत ज्ञान भी हुआ है उसके बारे में एक feeling भी develop हुई है तो मैं इसलिए नहीं कह रहा कि विज्ञान भारती की magazine है विज्ञान भारती हमारा अपना विचार परिवार का एक सदस्य है उसके विज्ञानिकों के द्वारा यह production है लेकिन बिना किसी बायस के बिना किसी prejudice के मुझे इस बात को कहने में कोई संकोच नहीं और इस बात की से जुड़ा हुआ विशे है और मुझे इस समय विज्ञान और प्रद्योगी की का भारत का मंत्री होने का स्वभाग्य प्राप्त है तो मैंने इसको मैगजीन को जब पहले पेज से आखरी पेज तक फ्रंट कवर और बैक कवर को देखते हुए पलटा तो मैं यह अगर कि मुझे कोई भी ऐसा स्थान नहीं दिखाई दिया जहां मुझे उसको पढ़ने की उस आर्टिकल को और गहराई से देखने की उसके लिए मुझे समय मिल जाए उसकी जग्यासा ना पैदा हुई हो इच्छा ना पैदा हुई हो मन से सभी आर्टिकल्स जो प्रसांगिक्ता की दिख्टी से quality की दिख्टी से और जो वास्तव में जो हमारा एक perspective है विझन भारती का की विझन जो है जैसे हमारा भारत है वो शैद समाजीवन के सभी शेत्रों में वो दुनिया के अंदर विश्व गुरु रहा है, यह हमारी एंशन्ट विज्डम का, विज्ञान भी एक बहुत बड़ा एक अंग है, विज्ञान है, आयरवेद है, मेडिसिन है, एजुकेशन है, सभी फील्ड्स में हमारे पास बहुत क चीजों की जिसे कहते हैं कि हर प्रकार की चीज और आज के मौडन समय के अंदर क्या चीज की आवशकता है, विज्ञान को जितना मैंने छे साल में समझा है, विज्ञान की कलपना केवल उतनी ही थी जितनी स्कूल में विज्ञान पढ़ा, उसके बाद तो मेडिकल साइंस पड़ी एक दशक तक, लेकिन विज्ञान मंत्री होने के बाद समझ में आया है कि विज्ञान में बहुत अभूत पूर्व ताकत है, और ये अभूत पूर्व ताकत जो है देश और दुनिया की हर बड़ी से बड़ी समस्या जो वर्षों से लोगों को तकलीफ देती हो, उ एक बार लोग विज्ञान में रुची लेना शुरू करें, तो फिर जिस तरह से मैंने पिछले छे साल में देखा, कि जब भारत में स्टार्ट अप और स्टैंड अप का मूव्मेंट पिधान मंत्री जी के एक तरह से आवहान पर शुरू किया, और जिस तरीके से रोल लिया, बड़ी-बड़ी समस्याओं का समधान, साधारन लोगों ने करके दिखाना शुरू किया, इनोवेटर्स जिस तरह के विक्सित हुए, और उसी का प्रणाम है कि अभी भारत नई अपनी साइंस और टेक्नोलोजी इनोवेशन पॉलोजी दो हजार बीस में बनान हम पिछले समय में शुरू किये गए हैं, देश में जो हमारे दूसरे मंत्रैलों के साथ मिलकर हैं, विशेशकार HRD के साथ है, जिनके माध्यम से हम कोशिश कर रहे हैं कि जो पैशन शायद एक कुछ दशक बीच में ऐसे आए जब ये पैशन शायद धिरे-धिरे कम होता था लेकिन अब वो दुबारा से जो है, वो साइंस के प्रती रुची और पैशन ये दुबारा से जग रहा है, विक्सित हो रहा है, और ऐसे समय में विज्ञान भारती के द्वारा एक तरफ ऐसे विज्ञानिकों का जिनकी positive सोच होगी, जो अपना काम केवल एक पेपर को प्र सात्मिक्ता है, first things first, इस principle को follow करते हुए, और उसमें भी जो हमारी देश की जो प्राचीन गहराई और महनता है, हमारे प्राचीन महान विज्ञानिकों की जो एक श्रेष्ट कारे शैली है, श्रेष्ट उनका जो दर्शन है, वो दर्शन भी शायद जो हमारे विज्ञानिको के सोच में हमेशा अभी व्यक्ति उसकी होती थी, कि हमारे लोग कहते थे कि हम पेटन नहीं लेंगे क्योंकि साइन्स तो उनिवर्सल है, साइन्स का जो अचीवमेंट है, वो सारे दुनिया के लिए है, वो खाली अकेला मेरे लिए या मेरे देश के लिए नहीं है, ये सोच गया कि इंडियन इंस्टिटूट आफ साइंस से जो है बैंगलॉर से ये असी के दशक के शुरुआत में ये एक्टिविटी शुरू हुई आते आते नभे के दशक में एक संगठन बन गया ये सुदेशी साइंस मुव्मेंट देश के लिए बहुत बड़ा मैं समझता हूं व वारे में जादा विस्तार से अभी चर्चा करने का शायद समय नहीं है और उसके साथ साथ जो अभी ये वाला जो प्रयास आपका है कि हम साइंस को मोस्त मॉडरन और ट्रेडिशनल तरीके से अपने महान विज्ञानिकों को आज के एस्पाइरिंग साइंटिस को संगिक है उसको पूरे एक आधुनिक तरीके से हम प्रस्तुत करेंगे और खाली प्रस्तुत इसलिए नहीं करेंगे कि हम को एक मैगजीन पब्लिश करनी है बर जैसा अभी भटकर जी की बात से मुझे समझ में आया कि ये मैगजीन सारे दुनिया के अंदर जाएगी दुनि तो निश्चित रूप से जहां तो जानकारी मिलेगी बहुत सारी अच्छी बातों कि उसके साथ साथ उसको एक जो उसका जो एक आत्म उसको स्वाभी मान कह सकते हैं उसको एक गर्व की अनुभूती भी होगी कि भारत जो है वो विज्ञान के शेत्र में भी अभूत पूर प्रगति कर रहा है प्रधान मंत्री जी जो न्यू इंडिया का सपना देखते हैं न्यू इंडिया की 2022 तक बात करते हैं जो विश्व गुरु भारत की बात करते हैं जो 2030 तक इंडिया को टॉप 23 scientific nations बनाने की बात करते हैं scientific social responsibility की बात करते हैं यह सारी चीज़े वास्तव में सफल और साकार करने के लिए इसमें विज्ञान भारती जैसे संगठनों को बहुत महत्पूर्ण भूमी का निभानी है एतिहासिक भूमी का निभानी है और उस नाते मुझे लगता है कि यह magazine उस सारे काम में बहुत बड़ा योगदान करेगी पिछले 5-6 साल से हम लोग ने इतिहासिक तरीके से इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल को देश में आयोजित किया है विज्ञान भारती के साथ मिलकर बहुत भूत पूर्व उसमें सफलता मिली है हर साल की सफलता पिछली सफलता से बहतर होती थी और इस बार भी हमने कोविट के बावजूद य दोनों तरीके से हम इसके अंदर इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल में इस बार इंप्रोव्मेंट करेंगे बहुत बड़े पैमाने पे लोगों को इंवाल्व करेंगे और एक बार फिर जो विज्ञान भारती का जो पोटेंशल पिछले साइंस फेस्टिवल में देखा गया हजारों लोगों को जो है बच्चों को साइंटिस्ट को हर तरह की उनकी विवस्थाएं करना उसमें सहयोग करना इंजाम करना इतनी चीज़ें करते थे अब इसमें नए आयाम के अंदर नए न्यू नॉर्मल के साथ इस बार डिजिटल दुनिया को भी जो है कै इसे हम अपने इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल में इस्तमाल करेंगे और सफल बनाएंगे यह भी हमारे सामने एक बड़ा चालेंज होगा अभी आज इस अफसर पर मैं इतना ही कहूंगा कि मैगजीन को बनाना प्रोड़क्शन करना इसमें बहुत समय महनत लग सकती है वो स्कूल की लैब्रेरी हो सकती है वो कॉलेज हो सकता है वो यंग एस्पारिंग साइंटिस्ट हो सकता है वो यंग इनोवेटर हो सकता है या दुनिया भर के अंदर साइंटिस्ट के साथ शेरिंग करने का प्लेटफॉर्म हो सकता है उन सब के पास आजकल तो ऐसा तरीका हो गया है कि जरूरी नहीं कि आपको कोई hard copy हर एक चीज की भेजनी है हर एक चीज की soft copy से share हो सकता है लेकिन यह magazine मेरी यही कामना है कि इतनी जादा popular होने चाहिए it should one day become the most sought after magazine in the at least in the field of science इसको उसी भावना से इसको आगे ले जाना चाहिए मैंने पढ़ा था इसके जो पहले पेज के उपर जो लिखा है जो इसके patrons है advisory board members है और chief editorial advisor तो यहां बैठे ही है editorial director editor यह पूरी जितनी team है इस team में जो नाम है वो बहुत ही प्रतिष्ठित नाम है बहुत बड़े बड़े नाम है तो editor सहाब को भी मेरा यह कहना होगा कि यह जो team के जो नाम है अब इसमें बड़े बड़े पदम विभूशन और ऐसे महराष्ट रत्न और इसी तरह के कितने तरह के लोग सभी लोगों को बहुत बड़े बड़े अवार्ड भी मिले हैं उनका recognition national international level पे हुआ है इनके अगर नाम लिखे है यहां पर तो सभाविक है इनका आशिरवात तो आपको मिले करेगा ही लेकिन इनके व्यक्तित्व के अनुरूप इस magazine का standard status quality और vision होना चाहिए इसके उपर हमें लगातार जो है प्रयास करना चाहिए मुझे पूरा उमीद है कि हमारा विज्ञान भारती Science India magazine को उसी स्तर पर अभी इसका कहने का मतलब यह नहीं कि इसका स्तर मैंने बताय है कि पहली बार किसी magazine को हाथ में लेकर मेरे मन में इच्छा हुई कि इसको सारे इसके articles को मुझे पढ़ने का समय मिल जाए तो इस यूनीक आइटिंक achievement for all of you but I think for everything for every progress for every success sky is the limit we should not feel contented that यह बहुत अच्छी हो गई है हमारे को तसली का भाव कभी विक्सित नहीं होना चाहिए we should strive to become better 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 and ultimately the best not in India but all over the world अगर आज हमारा विचार परिवार दुनिया का सबसे बड़ा परिवार है जिसको दुनिया recognize करती है तो हमारी magazine का स्तर भी उसी तरह का होना चाहिए संग के एक वरिष्ट अधिकारी ने एक बार मेरे घर पर आकर एक सुझाव दिया था मुझको और उसके अनुरूप हमारे विज्ञानिकों ने मंत्राले में काम किया वो सरफ इसके लिए आपको इदर share कर रहा हूं कि हो सकता है maybe on those lines you can also work something उन उनका जितने भी देश में महा विज्ञानिक हुए उन महान विज्ञानिकों के डिटेल में जीवन का अध्यन कराओ उनके रिष्टेदार उनके स्टूडेंट्स उनके कुलीक्स उन से सबसे बातचीत करके और उनके जो जीवन के जो जिसे कहते हैं inspiring moments है inspiring उनके जो काम है वो जो है publish होने चाहिए ताकि ज तो आज की जनरेशन के विज्ञानिक हैं उनको बड़ा बनने के लिए क्या चीज़ें जरूरी है उसके लिए जरूरी नहीं कि बहुत बड़ा electron microscope होगा या confocal होगा या कुछ होगा बड़ी laboratory होगी वो जरूरी नहीं है उसके लिए ज़रूरी है उसके लिए कारेशयली जरूरी है तो वो पुराने जमाने के सर सीवी रमन डॉक्टर सीवी रमन जैसे और जगदीश चंद बोस जी जैसे पीसी रे जैसे और रमा नुजम जैसे लोगों के जीवन को पढ़कर मिलता है तब हमाई डिपार्टमेंट ने एक-दो साल रिशर्च करके पच्पन के करी I think brainstormed by the people here and see that what are the new innovative things that we can put in the magazine so that we improve its quality and take it to its you see peak that is I think my wish, desire and prayer to God for Vigyan Bharati and this Science India magazine with these few words I would once again like to thank all of you and express my gratitude to Vinay Jain Shast Buddeji who has who had in fact he had requested me yesterday only but today was such a tight compartment in terms of programs he said let it be for 10-15 minutes only so I thought it is a privilege for me also to be associated with this PIAS program that's why I thought that we will try to steal 15-20 minutes for this program and I have to express my gratitude to all of you thank you and congratulations Dr. Vijay Bhatkar Ji and all your team who are present here in this program and all others who are not present and who are with us virtually wish you all good luck and good health these days in times of covid thank you and thank you as ok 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 हुआ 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 हुआ। हुआ है। शोद्टाशी पसाटिए हुआ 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 है। ध्रश्वारण ट्रश्वारण चीज प्रीज प्रीज ने खुवार उद लिए प्राइश कर्वार ने खौर्ट बावर लाइटन ट्रीज प्रीज दिए हो। प्रवीन रहीं रहार चेड़ बवाग्पैंजी जै만 विए इम्न्म प्रवाइजे दूनी स्टेथि डिवागर बडिएज परे नुटते गुट्टे परें लूट्य पुट्टेवजें चाहिश जाट रखेश्पूइ के चाहिए चाहिए नोटने में आदे हमें मोच बाटना ये जरतत अष्याटत समीनिते हैं ए सुन्टेडिटम record हैं आपसी अप्राइमेश आप्ताद मेड्सर ओख पे अडि़ इस व्लाइम से इव एंशेते हैं लाव किरिंट आपाई अपड़के बीजिनकिता टापाईम और दूज सर देजिए उसे विए कि अप्पूर निए। भी जब कर दोगने में एस इसे तो यह भीए और क्या दोगने और गूजिए तो आपाई बगूनेया है। इसके साथ ही मैं आप सबको नवराक्रियन और जोगा फुजा की हार्जिक शुपान मां के साथ नमन करता हुआ नमन करता हुआ नमन करता हुआ नमन कर दो मिनिट में अप्रमा करता हुआ स्टेज लगाओ